हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम शमाइल है, आप लोग देख रहे हैं World tech news. आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप कोई भी पिक्सल फ़ोन चेक कर सकते हो लेने से पहले। अगर आप कोई भी पिक्सल फ़ोन परचेज़ करना चाहते हो तो परचेज़ करने से पहले ये वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप कोई भी पिक्सल फ़ोन चेक कर सकते हो शॉप पे खड़े होके कि वो सही है कि नहीं। घर जाके तो देखो कोई भी चेक कर सकता है, लेकिन बात ये सारी कि शॉप पे रहकर खड़े होकर चेक करना और उसको चेक करना कि वो सही है कि नहीं है। डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, बताऊंगा आपको कि हर चीज़ कैसे चेक करनी है। सबसे पहली जो मेन चीज़ होती है वो होती है बॉडी। अब कोई जो भी गिलास बिल्ड क्वालिटी, जैसे कि पिक्सल सिक्स है, पिक्सल फोर है, पिक्सल थ्री है, वहाँ पर आपको गिलास जो है ना वो अलग से मिलता है, बॉडी अलग से मिलती है। तो इस जगह पे जो ये गिलास और बॉडी को जो अटैच करती है ना, वो जगह आपने चेक कर लेनी है चारों तरफ से पुश करके कि हल्का सा, अगर हल्का सा भी जो है ना आपका बैक पैनल हल्का सा अंदर भी जा रहा है तो मतलब आपका जो फ़ोन है वो वाटर प्रूफ नहीं, क्योंकि Pixel three, Pixel four, Pixel five, Pixel six सब इन सब में वाटर प्रूफिंग आती है, तो वो वाटर प्रूफ नहीं है और वो रिफर्बिश है, मतलब वो फ़ोन खुल चुका है, उसमें कोई ना कोई चीज़ ख़राब थी, उसको बनाया गया है। तो आपने सही से चेक करना है। इसके अलावा अगर हल्का सा भी गैप, मतलब गम वगैरह दिख रही है, हल्का सा भी गैप दिख रहा है बैक पैनल में और आ, आपके बॉडी में, तो समझ जाना है आपको कि हाँ यहाँ पर ये जो है फ़ोन ओपन है। अब फ़ोन ओपन होने का मतलब ये नहीं है कि फ़ोन में कोई ना कोई इशू होगा, लेकिन ये ज़रूर है कि ये फ़ोन जो है वाटर प्रूफ नहीं रहा और रिफर्बिश फ़ोन है। हो सकता है कि रिफर्बिश फ़ोन भी बिल्कुल सही चल रहा हो आपके पास, लेकिन अगर आप ओरिजिनल कंडीशन में फ़ोन लो तो ज़्यादा बेहतर है। अब मैं बात करूँ फ़ोन सबसे बड़ी चीज़ की जो कि हर बंदा चेक करता है और इसकी दुकानदार आपको वारंटी भी नहीं देता, वो है आपका डिस्प्ले। अब पिक्सल फ़ोन की हमेशा से एक अच्छी बात रही है कि यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, मतलब पिक्सल में कोई भी फ़ोन ले लें और एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा। तो भाई सबसे पहला काम आपने ये करना है, अगर दुकानदार ने आपको फ़ोन दिया, उसने डार्क मोड लगाया हुआ है, तो आपको डार्क मोड हटा देना है, ठीक है। आपने डार्क मोड हटाया और जैसे ही आप डार्क मोड हटाओगे तो जो एमोलेड डिस्प्ले होता है वो आपको वाइट स्क्रीन पे बता देता है कि उसमें जो है शेड है कि नहीं है। तो अगर उसमें शेड होगा तो उसकी वाइट स्क्रीन पे शेड आ जाएगा, पिंक कलर का शेड आ जाएगा। तो आपने सीधा सीधा वाइट स्क्रीन पे जाके देख लेना है कि शेड है कि नहीं है। इसके अलावा आपने टच चेक करने के लिए आपने एक एप्लीकेशन लेकर उसको स्क्रीन के चारों तरफ चला के देखना है। अगर वो एप्लीकेशन किसी जगह भी ऐसा होता है जैसे कि कोने पर भी आगे जो है छुड़ जाती है आपके हाथ से, तो इसका मतलब ये है कि उसका टच चेंज है और उसके टच में इशू है, वो आगे जाके आपको इशू कर सकता है और टच में आपको काफ़ी ज़्यादा मसला आने वाला है। तो अगर ऐसा है तो टच आपको चेक करना है उसका लाजमी, और टच की गारंटी भी दुकानदार आपको नहीं देता। ये ऐसी चीज़ें जिसकी वारंटी आपको दुकानदार नहीं देता, ये आपको वहीं पर चेक करनी होती है।
खैर, अब बात करते हैं मेन चीज़ की जिसके लिए हर बंदा गूगल फ़ोन लेता है, वो है कैमरा। तो भाई कैमरे में आपको जस्ट सिर्फ फोकस चेक करना होता है और वीडियो बना के चेक करनी है और माइक्रोफोन वगैरह चेक करना है कि आपका जो है कैमरा सही काम कर रहा है नहीं कर रहा है। गूगल के जो फ़ोन है इनका जो फोकस है बहुत तेज़ होता है। अगर आपका फ़ोन जो है फोकस सही से नहीं कर पा रहा तो मतलब ये है कि आपका जो फ़ोन का कैमरा है वो चेंज है, तो इसका जो है या तो कैमरे में डस्ट है या कुछ भी है, वो फ़ोन आपको नहीं लेना। इसके अलावा यहाँ पर आपको सही से लेंस भी चेक कर लेना कि लेंस में निशानात, देखो हल्के फुल्के जो निशानात हैं वो लेंस में लाजमी होते हैं, याद रखना जब भी आप कोई किट फ़ोन लोगे। लेकिन कोई भी क्रैक वगैरह या डस्ट वगैरह आपके लेंस में नहीं होनी चाहिए, जो कि मेन चीज़ है। और क्रैक वगैरह डस्ट वगैरह होगी तो बड़ा इशू हो जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ अगर बैटरी को, तो भाई बहुत से लोग हैं जो कि बैटरी सही से चेक नहीं कर पाते। एंड में उनके बाद बैटरी का इशू आता है एक दो हफ्ते बाद, जब दुकानदार इनको एक हफ्ते की वारंटी देता है, एक हफ्ते जब वारंटी ख़त्म हो जाती है उसके बाद वो बैटरी इशू करने लग जाती है। तो बैटरी को इशू करने का बहुत ही आसान, बैटरी को चेक करने का तरीका बहुत ही आसान है। मतलब हर दुकानदार ऐसे ही चेक करता है। आपको जस्ट कैमरा खोलना है, वीडियो खोलनी है और वीडियो चला के छोड़ देना है, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा तरीका है। आपने पहले परसेंटेज चेक कर लेनी है, बैटरी परसेंटेज, बैटरी परसेंटेज कितनी है, उसके बाद ये चला के छोड़ देना है। कम से कम पाँच मिनट की आपको वीडियो बनानी है। अगर पाँच मिनट में उसने एक परसेंट बैटरी गिराई है तो तो ठीक है, लेकिन पाँच मिनट में उसने पाँच से छः या दस परसेंट बैटरी गिराई है तो मतलब ये है कि बैटरी की हेल्थ ठीक नहीं है। उसके बाद घर में अगर आप आ गए हो, घर में आके डिवाइस इन्फो भी, डिवाइस इन्फो के नाम से यहाँ पर एक एप्लीकेशन है, वो चेक कर सकते हो आप। उसमें आप जो है जाके बैटरी के ऑप्शन में जाके यहाँ पर देख सकते हैं बैटरी हेल्थ गुड दिखा रहा है, तो ये भी आप चेक कर सकते हो। लेकिन ये घर पे आके आपको शॉपकीपर पे चेक करना है, शॉपकीपर के पास चेक करना है, तो आपने जस्ट फ़ोन ऑन करके वीडियो बना के छोड़ देना है, वीडियो बनती रहे दस से पंद्रह मिनट तक। उसके बाद आपने चेक करना है कि बैटरी कितनी गिरी है। अगर पंद्रह मिनट की वीडियो बनाई है आपने और आपकी तीन से चार परसेंट बैटरी गिरी है, पाँच परसेंट गिरी है, it's okay. लेकिन पंद्रह मिनट में पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट बैटरी गिरना ये एबनॉर्मल है। और कोई भी बैटरी जो है वो आप समझ लें कि इसमें बैटरी में इशू है। इसके अलावा बात करूँ अगर मैं आ, कुछ आ, कुछ और चीज़ों की, तो भाई कॉलिंग वगैरह करके आपको चेक कर लेनी है। उसी टाइम आपका जो सेंसर है वो कॉल करके चेक कर लेना है, जो कॉलिंग सेंसर होता है उसको चेक कर लेना है आपने। तो सेंसर वगैरह आप उस टाइम पे चेक कर सकते हैं। तो ये थी कुछ चीज़ें जो कि आपको लेने से पहले लाजमी चेक करनी चाहिए पिक्सल फ़ोन में। अगर आप किट फ़ोन ले रहे हो, यूज़ हुए हुए फ़ोन होते हैं ये, तो इनको आपको लाजमी चेक करना है। और हाँ, आ, अगर गेमिंग के लिए आप पिक्सल फ़ोन ले रहे हो तो मैं रिकमेंड करूँगा कि जो क्वालकॉम वाले चिपसेट वाले फ़ोन हैं, जैसे कि पिक्सल फोर है, पिक्सल फोर एक्स है, उनकी तरफ जाओ। तो ये थी आज की वीडियो। कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.